ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है मेस राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19, 20, 21 और 22 नवंबर के इन चार दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए 19 नवंबर से 22 नवंबर यानि कि इन चार दिनों का समय कैसा रहने वाला हैं ग्रहन लक्षत्रों के इसाब से इन चार दिनों में आपकी स्थितिक प्रकार रहने वाले हैं किन किन चीजों से आपको फायदा होगा किन किन चीजों से आपको इन का शंपॉन शटीक रासीफन या दोस्तों वीडियो का अगर सुरू करें सबसे पहला आप लोगोसे रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो को लाइक करें और सच चदल से कमेंट स्वोक्स में जैज सुरेदेव अवश्यल के जिससे भगवान सुरेदेव का सिरवाद आपको करके किसी भी समस्या को सुल्जाने में शक्सम रहेंगे आर्थिक पक्ष पहले से अधिक मजबूत इस्तिती में रहेगा परिवार के लोगों की छोटी मोटी जरूरतों का ध्यान रखना आपको खुशी प्रदान करेगा पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है पुरा इस्तिती में पाएंगे और सफलता भी आपको हासिन होगी घर के नवीनी करण तथा शाज सज्जा संबंदी कोई रूप देखा भी बनेगी सातिसात धर्मिक तथा आध्यात्मिक गति विद्यो में आपका रुजहन रहेगा किसी जरूतमंद की मदद करने से आपको आत्मि खुसी भी प्राप्त होगी किसी सुबचिंतक का आशिरवाद वे सुबकामनाएं आपके लिए वर्दान साबित होंगी दोस्तों साति साथ यह समय आप किसी रुक हुए काम को उन रूप से संपन करने में सफल रहेंगे बहतर करने के लिए आप कुछ शकारत्मक बदलाव लाने पर विचार करेंगे आपके विनर्म श्वभाव की वज़े से समाज वे संबंदियों में उच्छित इस्तान बना रहेगा आपकी योगता वे चमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रती विसेश संब्मान रहेगा किसी जरुतमंद मित्र की मदद करन से आत्मिक शांती आपको प्राप्त होगी कुछ समय परिवार के साथ हास परियास तथा मनोरण्यन संबंदी कारों में व्यतीत होगा दोस्तों साथिसाथ यह समय दोड़ धूप की अधिक्ता तो रहेगी परन्तु घरों की सफलता आपकी ठकान को दूर भी कर देगी समय की पक्ष में हैं अनुबबी लोगों का आपको साथ मिलेगा साथ साथ कभी कभी किसी काम में मनो अनुकून पलणाम ना मिलने से आपको ऐस हैजता महसूस होगी परन्तु जल्द ही शमाधान भी प्राप्त होगा व्यर्थ के कामों में आप समय नश्ट ना करें तता खर्चे भी बजट के अनुसारी करें तो अच्छा रहेगा आर्थिक मामलों में काफी सूज बूज कर वैसोच विचार विमर्स करके आप निर्नेलें किसी प्रकार का विश्वास गहत या धूका हो सकता है अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सरवाजनिक आप ना करें तथा अप पूर्ण वस्तूओं को बहुत अधिक समाल कर रखें किसी नजदी की व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर वाद विवाद उत्पन हो सकता है शांति पूर्ण ढंग से आप मामला सुल जाएं अपनी गतिविदियों तथा योजनाओं के बारे में किसी से आप चर्चा ना करें उन्हें गुप्त रखें दोस्तों साति सात वाहन या कोई भी मसीनरी संबंदी उपकरन बहुत ध्यान पूर्वक इस्तमाल करें किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई प्रिये या एस सुब समचार आपको मिल सकता है खर्चों की अधिक्ता पर अंकुस लगा कर र शाति सात अध्यनरत विद्यारती आलस की वज़े से पढ़ाई में भी पिछड सकते हैं किसी प्रकार की यात्रा को करने से आप परेज करें क्योंकि किसी भी प्रकार का फायदा ना होने की इस्तिती लग रही है शंतान की परेसानियों में आपका शयोग सर्वोत्तम रहेग दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच आपसी समंजस मधुर रहेगा पुराने मित्र से मुलाकात प्रसन नता देगी तथा पुराने यादे भी ताजी होंगी घर का वातावरन खुसनुमा बना रहेगा जीवन साती के साथ भी संबं मधुरता पुर्ण रहेंगे अध्यादिक वेश्टता के बावजूद भी घर परिवार पर शमय देना परिवारिक संबंदों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरन खुसनुमा बना रहेगा शाती सात जीवन साती का सयोग परिवार के वातावरन को शांती पूर्ण तथा अनुसासित बना कर रखेगा किसी मांगलिक कारे संबंदी योजना भी बन सकती हैं दोस्तो प्रेम जीवन के दृष्टी कौन से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय का आप अवस्य ही लाब उठाएं दोस्तो बात अगर आप के वैवसाय और केरियर की करें तो यह समय आप अपने करेच्छेत्र में अपनी गतिविद्यों में और अधिक सुधार लाने का प्रत्न करेंगे परन्तु डील करते समय बहुत अधिक चोकन्ना रहने की आपको आवश्यक्ता है थोड़ी सी असावधानी या फिर गलती का ब राज की एक काम पूर्ण होंगे कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है वैवसाय में बहुत अधिक कार्रे तथा किसी नई जिम्मेदारी की अधिकता रहेगी घर परिवार की उल्यनों से ध्यान हटा कर अपने वैवसाय नोकरी पर आप अधिक ध्यान दे नोकरी पेसा व्यक्ति अपने लक्षे को पूर्ण करने में समर्थ रहेंगे साथिसाथ इस्थान परिवर्तन संबंदी समाचार भी आपको प्राप्त हो सकता है साथिसाथ वैवसाय संबंदी नई नई बातों की जानकरी आपको प्राप्त होगी इस से आत्म विश्वास बढ़ेगा ओफिस के काम से किसी टूर पर भी आपको जाना पड़ सकता है साथ ही बॉनस या तरक्की के भी योग बने हुए हैं अपने संपर्क सुत्रों के दाइरे को और अधिक विश्टरित करना आपके लिए फायदेवंद साबित होगा साथ साथ कोई ऐसी गलती या आप से चूक हो सकती है जिससे आपको अधिकारियों की डाट का भी सामना करना पड़ सकता है इसलिए थोड़ा साफधान रहें शातिसाथ कारे छेत्र में मरम्मत वैं रंग रोगन संबंदिक कार्यों की भी योज ना बनेगी युवा वर्ग को अपने क सफल तपराप्त होगी नौकरी करने वालों के लिए यह समय बहुती अच्छा साबित होगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय ब्लड प्रेशर तथा डायवेटेज की परिशानी से संबंदित लोग अपना ध्यान अवश्य रखें तनाव को अपने पर हावी ना होने दें मौसमी बुखार भी रह सकता है अपनी दिंचरिया को आप शेय मित रखें बदलते मौसम के नकारात्मक प्रभाब का अशर आपके स्वास्थ पर भी पढ़ सकता है इसलिए आप आरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें संतुलित आहा का शहर अले आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा